नमस्कार दोस्तों तो TATA POWER के ऊपर या नीचे गिरने का जो भी आएगा वो आठ नवंबर को आने वाला है, रिजल्ट के दिन आने वाला है, पर एक्सपेक्टेशन क्या होने वाली है, पर फोर गीगावाट वाले प्लांट पे भी नज़र रखिएगा, ये याद रखिएगा। तो जो रिजल्ट आने वाला है एक्चुअली में भी, अगर मैं बात करूं जून एग्जांपल करते हैं, जून की करते हैं कि पंद्रह हज़ार करोड़ के करीब का रेवेन्यू था, रेवेन्यू बढ़ने वाला है, रेवेन्यू सोलह हज़ार करोड़ से ज़्यादा का आने की एक्सपेक्टेशन है। देखिए ये एक्सपेक्टेशंस की बात हो रही है, मार्केट एक्सपेक्ट करके चल रहा है कि सोलह हज़ार करोड़ के करीब करीब का आएगा, पर पंद्रह हज़ार आठ सौ करोड़ के करीब भी आया तो चलेगा, मतलब इट्स फाइन, पंद्रह पंद्रह छः सौ से आठ सौ करोड़ के बीच में आया तो भी रेवेन्यू चलेगा, पर एक्सपेक्टेशन सोलह हज़ार करोड़ के करीब की है। और प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने की उम्मीदें हैं, क्योंकि देखिए कोयल के प्राइसेस कम हुए थे, इस वजह से इनकी प्रॉफिटेबिलिटी में इम्पैक्ट पड़ेगा, और सोलर पैनल्स के प्राइसेस भी कम हुए थे। तीन हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ के करीब करीब का प्रॉफिट था, प्रॉफिट बढ़ के अड़तीस सौ से चार हज़ार करोड़ के करीब करीब का हो सकता है। तो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने से बहुत फायदे होंगे, और सोलर बिजनेस में अगर प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है तो स्टॉक में रॉकेट बन सकता है। कोई बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है ऑब्वियसली, बट ये याद रखिए, और ये बात सबको पता है, खासकर म्यूचुअल फंड्स को। और पिछले कुछ महीनों में म्यूचुअल फंड ने दबा के तीन चार करोड़ शेयर खरीदे हैं इसके अंदर, यही रीज़न है उनका, उन्हें लगता है रिजल्ट अच्छा आएगा, सोलर बिजनेस अच्छा करेगा, और इसी वजह से उन्होंने अपने सीईओ भी चेंज किया रिन्यूएबल के, ध्यान रखिएगा। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए।